दोस्तों, सुनजू का नाम तो आपने सुना ही होगा। जी हाँ, एंशिएंट चाइना के वही मिलिट्री जनरल जिन्होंने द आर्ट ऑफ वॉर नाम की one of the finest military and strategic treatise लिखी। कहा जाता था कि सुनजू जिस भी मिलिट्री की कमांड अपने हाथ में ले लेते, वो मिलिट्री हर युद्ध जीत जाती। अपने जीवन में उन्होंने कई युद्ध लड़े और जीते और उनसे मिलने वाले सभी एक्सपीरियंसेस से उन्होंने युद्ध को जीतने की कुछ सुप्रीम टैक्टिक्स को अपनी इस बुक में कंपाइल किया। इन्हीं टैक्टिक्स में से एक थी इंटेलिजेंस। उनका मानना था कि all warfare is won and lost on the basis of intelligence. इससे हमें ये पता चलता है कि सुनजू के टाइम से ही जियोपॉलिटिक्स में खुफिया इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किसी न किसी रूप में होता आया है। लेकिन वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू तक आते आते ये कहानी काफ़ी बदल गई। चीज़ें पहले से ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो गई। टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस के आगमन के साथ रेडियोज, मशीन इंक्रिप्शन और एडवांस क्रिप्टोग्राफी जैसे इन्वेंशंस हुई और इसी के चलते लार्ज वॉल्यूम ऑफ इंफॉर्मेशन को हैंडल करने के लिए एक ऑर्गेनाइज्ड ब्यूरोक्रेसी की ज़रूरत पड़ी और कुछ ऐसे ही माहौल में जन्म हुआ दुनिया की सबसे शातिर खुफिया एजेंसी का। जी हाँ, आज की इस वीडियो में हम जनरल सुनजू की नहीं बल्कि एक ऐसी खुफिया एजेंसी की बात करने जा रहे हैं जिसका निर्माण सुनजू के प्रिंसिपल पर ही हुआ। आज जिस ऑर्गेनाइजेशन की हम बात करने जा रहे हैं वो इस दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर की सुपर पावर कहलाई जाती है। शायद अब तक आप समझ ही चुके होंगे कि जिस ऑर्गेनाइजेशन की हम बात कर रहे हैं वो कोई और नहीं बल्कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की top secret spy agency CIA है। दोस्तों, दुनिया की टॉप मोस्ट स्पाई एजेंसीज की सीरीज में आज ये हमारी तीसरी वीडियो है। अगर आप इसराइल की इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद और इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ के बारे में भी जानना चाहते हैं तो आई बटन पर क्लिक कर कर देख सकते हैं। खैर, अब आते हैं अपने वीडियो पर। दोस्तों, CIA यानी सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी, कहा जाता है कि अमेरिका की ग्लोबल सुप्रीमेसी का सबसे अधिक श्रेय अगर किसी को जाता है तो वो है CIA। जी हाँ, अपने जन्म से ही CIA ने इंक्रीजिंगली डेंजरस और अनस्टेबल वर्ल्ड में अमेरिका की ग्लोबल हेजेमनी को मेंटेन करने का काम किया। आज के इस वीडियो में हम CIA के ओरिजिन और इसकी हिस्ट्री के पीछे छुपे कई राजों पर से पर्दा उठाएंगे। आज हम अमेरिकन हिस्ट्री के उस दौर को भी एक्सप्लोर करेंगे जिसने CIA की ओरिजिन की नींव रखी। ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर के साथ हम CIA की जर्नी पर भी एक नज़र डालेंगे और आखिर में हम CIA के कारनामों को एक क्रिटिकल नज़र से देखने की भी कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस इंटरेस्टिंग डिस्कशन को। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आदर्श और स्वागत है आपका studyiq में। दोस्तों, ये तो हम जानते ही हैं कि CIA United States of America की प्रिंसिपल फॉरेन इंटेलिजेंस और काउंटर इंटेलिजेंस एजेंसी है।
इसका formal origin world war two के ख़त्म होने के लगभग दो साल बाद यानी 1947 में हुआ। यहाँ आपको बता दें कि यूएस ने उस समय की सभी मेजर पावर्स के कंपैरिजन में अपने इंटेलिजेंस का गठन काफ़ी लेट किया। उदाहरण के तौर पर ब्रिटिशर्स की एम आई सिक्स और सोवियत की छः का जो के जी बी की प्रीडिसेसर हुआ करती थी, उनका गठन अर्ली 1900 में ही हो चुका था। यहाँ तक कि फ्रांस की ड्यूक्सीम ब्यूरो का ओरिजिन तो 1870s में ट्रेस किया जाता है। तो अब सवाल ये उठता है कि CIA का ओरिजिन इतना लेट क्यों हुआ? पहला तो ये कि नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट दोनों तरफ से दो वास्ट ओशन से घिरा हुआ है। ये दोनों ओशंस अमेरिका के लिए एक नेचुरल डिफेंस का काम करते हैं। इसी के चलते अमेरिका को पॉसिबल थ्रेट्स के बारे में इंटेलिजेंस गैदर करने की उतनी ज़रूरत नहीं पड़ी जितनी उस समय की यूरोपियन पावर्स को थी। इसके अलावा अनलाइक यूरोपियन पावर्स उस समय यूएस के इतने फॉरेन एनिमीज या फिर फॉरेन पोजेशंस भी नहीं थे जिसका उन्हें बचाव करना पड़े। तो इस वजह से भी सीक्रेट इंटेलिजेंस की खास ज़रूरत नहीं दिखी। और फाइनली वहाँ के लोग हमेशा से ही एक सीक्रेट गवर्नमेंट पावर के आइडिया के इतने बड़े फ़ैन नहीं थे। उनकी नज़रों में एस्पियोनाज और कोवर्ट ऑपरेशंस वो डर्टी ट्रिक्स थी जिनको ओल्ड वर्ल्ड की करप्ट इंपीरियल पावर्स यूज़ किया करती थी। वो मानते थे कि इस तरह के काम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जैसी विर्चुअस यंग रिपब्लिक को सूट नहीं करते। लेकिन इस एंटी एस्पियोनाज ट्रेडिशन के बावजूद भी इतिहास में ऐसे कई इमरजेंसी कंडीशंस पैदा हुए जब कंट्री की सिक्योरिटी के लिए गवर्नमेंट को सीक्रेट इंटेलिजेंस के माध्यम को ही चुनना पड़ा। और इसी के चलते वहां पर एक तरफ डेमोक्रेसी और पब्लिक अकाउंटेबिलिटी और दूसरी तरफ सीक्रेट गवर्नमेंट पावर के बीच एक तानातानी चलती रही। ये डिकोटॉमी CIA के एग्जिस्टेंस और उसकी जर्नी के दौरान हमेशा उसके साथ रही। CIA का पेंडुलम इन दोनों प्रिंसिपल के बीच बैक एंड फोर्थ घूमता रहा। उदाहरण के तौर पर CIA का फॉर्मेशन कोल्ड वॉर के गर्म माहौल में हुआ। इस दौरान कांग्रेस और अमेरिकन मीडिया ने CIA के कामों में कोई इंटरफेयर नहीं किया। लेकिन जब 1960s तक आते आते कोल्ड वॉर के प्रति पब्लिक सपोर्ट फेड होना शुरू हुआ, उस समय ये एजेंसी पब्लिक स्क्रूटनी और हॉस्टिलिटी का निशाना बनी। 1970s में जब प्रेसिडेंट रोनाल्ड रीगन ने कोल्ड वॉर को फिर से एक नई हवा दी, उस समय एक बार फिर CIA को उसकी रेपुटेशन और सीक्रेट पावर्स वापस मिली। लेकिन 9/11 के बाद CIA पर इंटेलिजेंस फेलियर, कोवर्ट टॉर्चर्स और क्रूअल इंटरोगेशन प्रोग्राम चलाने के न जाने कितने आरोप लगे और CIA की क्रेडिबिलिटी पर फिर से कई सवाल खड़े हुए। खैर, अब वापस आते हैं CIA के ओरिजिन की कहानी पर। दोस्तों, जैसा कि पिछले सेक्शन में हमने देखा कि क्यों वर्ल्ड वॉर टू तक अमेरिका में कोई सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी मौजूद नहीं थी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इससे पहले अमेरिका में इंटेलिजेंस गैदरिंग का काम होता ही नहीं था। असल में ये काम तब यूएस नेवी, आर्मी और स्टेट डिपार्टमेंट की इंटेलिजेंस यूनिट्स और एफबीआई यानी फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के द्वारा काफ़ी अनसिस्टमेटिक वे में किया जाता था। लेकिन इन सोर्सेज से इंफॉर्मेशन गैदर करने में डुप्लीकेशन, कंपटीशन और लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन जैसे हर्डल्स सामने आते थे।
ऑब्जर्वर्स बताते हैं कि कई बार तो इनके द्वारा कलेक्ट की गई इंफॉर्मेशन को बाकी गवर्नमेंट एजेंसीज और सीनियर पॉलिसी मेकर्स के साथ भी शेयर नहीं किया जाता था। इस चीज़ का सबसे भयानक आउटकम तब सामने आया जब जापान ने दिसंबर 1941 में पर्ल हार्बर पर अटैक किया। न्यूयॉर्क टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकन मिलिट्री इंटेलिजेंस को जापान की तरफ से होने वाले पोटेंशियल अटैक के सीक्रेट कोड्स इस अटैक से कुछ महीनों पहले ही मिल चुके थे, लेकिन उन कोड्स को सीरियसली नहीं लिया गया और इस बात को प्रेसिडेंट रूजवेल्ट तक नहीं पहुंचाया गया। खैर, इन सभी डेफिशिएंसीज को दूर करने के लिए प्रेसिडेंट रूजवेल्ट ने एक senior British intelligence officer William Stephenson के सजेशन पर यूएस फॉरेन इंटेलिजेंस गैदरिंग के फ्रेगमेंटेड और अनकोऑर्डिनेटेड स्ट्रैंड्स को एक सिंगल ऑर्गेनाइजेशन में गुथ दिया। इसी के चलते ब्रिटिश असिस्टेंस की मदद से जून 1942 में ऑफिस ऑफ सीक्रेट सर्विसेज यानी ओएसएस का गठन हुआ। ओएसएस की कमान वर्ल्ड वॉर वन के one of the most celebrated American generals William J Donovan के हाथ में सौंपी गई। विलियम डोनोवन की पर्सनैलिटी कल्ट और ओएसएस के फॉर्मेशन में उनके कंट्रीब्यूशन का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि उनको फादर ऑफ यूएस इंटेलिजेंस के नाम से जाना जाता है। लेजेंडरी जनरल डोनोवन, जिनको वाइल्ड बिल के नाम से भी जाना जाता था, उनके नेतृत्व में ओएसएस ने वर्ल्ड वॉर टू में अमेरिका की विक्ट्री में एक अहम भूमिका निभाई। यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया प्रेस की best selling publication the secret history of America's first central intelligence agency के मुताबिक पूरे वर्ल्ड वॉर सेकंड के दौरान ओएसएस ने spying, sabotage, propaganda war, counter propaganda, disinformation activities, anti Nazi resistance groups को ऑर्गेनाइज करने जैसी कई एक्टिविटीज को अंजाम दिया। और तो और उन्होंने एक्सिस पावर्स के द्वारा ऑक्यूपाई किए गए एरियाज में रेजिस्टेंस मूवमेंट्स को भी मिलिट्री असिस्टेंस प्रोवाइड की। ओएसएस की सिग्निफिकेंस को बताते हुए एक बार ड्विट डी इश्नोवर ने कहा था कि अगर हम इसके बाकी सब अचीवमेंट्स को निगलेक्ट भी कर दें तो भी केवल डी डे से पहले गैदर की गई इंफॉर्मेशन ही ओएसएस के एग्जिस्टेंस को जस्टिफाई करती है। खैर, इन सभी सक्सेस के बावजूद वर्ल्ड वॉर टू के खत्म होने के कुल दो महीने बाद ही ओएसएस को डिसमेंटल कर दिया गया। इस शॉर्ट लिव्ड पीस टाइम के दौरान डोनोवन ने ओएसएस को एक परमानेंट सिविलियन इंटेलिजेंस एजेंसी के तौर पर कंटिन्यू करने के लिए काफ़ी इंसिस्ट किया, लेकिन कांग्रेस और सिविलियन मीडिया ने इसका अपोज किया और बहुत बार तो इसको नाजी सीक्रेट पुलिस गेस्टापो से भी कंपेयर किया। हालांकि अगर प्रेसिडेंट रूजवेल्ट जिंदा होते तो हो सकता था कि वो अपने मित्र डोनोवन का समर्थन करते, लेकिन 1945 में ही उनकी डेथ हो गई थी और उनके सक्सेसर हैरी एस ट्रूमैन ने डोनोवन के क्रिटिक्स का साथ दिया। वो किसी सीक्रेट इंटेलिजेंस एजेंसी के फेवर में नहीं थे। कुछ ऑब्जर्वर्स इसका कारण पॉलिटिकल राइवलरी भी बताते हैं। आपको बता दें कि ट्रूमन मिसौरी के डेमोक्रेट थे, जबकि डोनोवन के समय में वॉल स्ट्रीट के रिपब्लिकन हुआ करते थे।
खैर वो जो भी हों, लेकिन यहाँ एक सवाल ये उठता है कि आखिर 1945 से 1947 तक ऐसा क्या हुआ कि जहाँ एक तरफ तो ऐसा लग रहा था कि पोस्ट वॉर अमेरिका में शायद जासूसों के लिए कोई जगह नहीं होगी, वहीं दूसरी तरफ केवल दो साल के अंदर अंदर वहाँ दुनिया की सबसे ताकतवर खुफिया एजेंसी CIA का गठन कर दिया गया। ऐसा क्या हुआ कि प्रेसिडेंट ट्रूमैन ने इंटेलिजेंस सर्विस को लेकर अपनी राय बिल्कुल बदल दी? आइए देखते हैं। दोस्तों, जैसे ही वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ, वॉर टाइम एलाइज यानी कि सोवियत रशिया और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका एक दूसरे के कट्टर दुश्मन बन गए। 1946 में कोल्ड वॉर की शुरुआत हो चुकी थी। दोनों सुपर पावर्स के बीच की टेंशन एक अलार्मिंग स्पीड से आगे बढ़ रही थी। किसी एक ब्लॉक के द्वारा लिया गया कोई भी एक्शन दूसरे ब्लॉक के द्वारा एक पोटेंशियल थ्रेट के रूप में देखा जा रहा था, यानी कि एक सिक्योरिटी डायलेमा क्रिएट हो चुका था। ये कंफ्यूजिंग और थ्रेटनिंग एनवायरनमेंट था, स्पेशली प्रेसिडेंट ट्रूमैन के लिए, जिनको फॉरेन अफेयर्स में ना के बराबर एक्सपीरियंस था। ऐसे में प्रेसिडेंट ट्रूमैन ने जनवरी 1946 में एक सेंट्रल इंटेलिजेंस ग्रुप की स्थापना की, लेकिन इसको CIA से कंफ्यूज मत कीजिएगा। इसका मकसद प्रेसिडेंट को हर दिन फॉरेन इंटेलिजेंस डाइजेस्ट प्रोवाइड कराना था। इस ऑर्गेनाइजेशन के पास भी खुद की कोई इंटेलिजेंस गैदरिंग या कोवर्ट एक्शन की भी कोई पावर नहीं थी। 1947 में प्रेसिडेंट ट्रूमैन ने कम्युनिज्म को कंटेन करने के लिए अपनी ट्रूमैन डॉक्ट्राइन का ऐलान किया। इसी साल जून में secretary of state George Marshall ने post war European reconstruction plan पारित किया। बस फिर क्या था, इन दोनों फॉरेन पॉलिसी डॉक्ट्रिन्स ने कोल्ड वॉर को एक नए लेवल पर एस्केलेट कर दिया। ऐसे माहौल में यूएस कांग्रेस ने नेशनल सिक्योरिटी एक्ट पास किया, जिसके तहत नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल और उसकी डायरेक्शन के अंडर CIA का गठन हुआ। CIA को फॉरेन इंटेलिजेंस ऑपरेशंस कंडक्ट करने की एक्सटेंसिव पावर्स दी गई। हालाँकि CIA की भी अपनी प्रीडिसेसर्स की तरह बाकी मिलिट्री सर्विसेज और एफबीआई के साथ राइवलरी खत्म नहीं हो पाई, लेकिन उसको यूएस लॉ के अंतर्गत कंट्री की परमानेंट इंटेलिजेंस सर्विस का दर्जा दिया गया। तो कुल मिलाकर आप देख सकते हैं 1940s के एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस का ही नतीजा था कि इंटेलिजेंस और इंटरनेशनलिज्म के एडवोकेट्स अमेरिका के long running anti espionage tradition को ओवरकम कर पाए। दोस्तों, अगर CIA के ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर की बात करें तो उसकी एक एग्जीक्यूटिव ब्रांच है और चार स्पेशल डायरेक्टरेट्स हैं। CIA को डीसीआई यानी director of central intelligence head करते हैं। डीसीआई यूएस प्रेसिडेंट के चीफ इंटेलिजेंस एडवाइजर भी होते हैं। इसके अलावा CIA को चार मेजर डायरेक्टरेट्स में बांटा गया है। इसमें इंटेलिजेंस डायरेक्टरेट गैदर्ड इंटेलिजेंस को एनालाइज करने का काम करता है। Directorate of operations, spying, espionage, clandestine collection of intelligence, special covert और कभी-कभी इलीगल ऑपरेशंस को अंजाम देने का काम करता है। Directorate of science and technology CIA को साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल असिस्टेंस प्रोवाइड करने का काम करता है।
डायरेक्टरेट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन CIA के फाइनेंसेस और पर्सनल मैटर्स को ओवरसी करता है। इस डिवीजन में ऑफिस ऑफ सिक्योरिटी भी मौजूद है, जो CIA के पर्सनल्स, फैसिलिटीज और इंफॉर्मेशन की सिक्योरिटी के इंश्योर करने का काम करता है। अब एक नज़र डालते हैं CIA के कुछ कंट्रोवर्शियल कारनामों पर। दोस्तों, कोल्ड वॉर के दौरान पूरी दुनिया एक पोटेंशियल न्यूक्लियर वॉर के ब्रिंक पर खड़ी थी, लेकिन कोई भी फिर से एक ऑल आउट हॉट वॉर नहीं चाहता था। किंतु दोनों ही पावर्स एक दूसरे को आगे बढ़ते हुए भी नहीं देखना चाहती थी और ऐसे ही माहौल में स्पाइंग की एक गोल्डन एज की शुरुआत हुई। फॉर्मर CIA एजेंट्स के कोल्ड वॉर मेमोरीज बताती हैं कि CIA के डेटा कलेक्शन और एनालिसिस ने पूरे कोल्ड वॉर के दौरान सोवियत यूनियन के साथ आर्म्स कंट्रोल नेगोशिएशंस में काफ़ी अहम भूमिका निभाई। और तो और CIA की इंटेलिजेंस के बदौलत ही 1962 में क्यूबन मिसाइल क्राइसिस से होने वाला एक बड़ा डिजास्टर भी होते होते टल गया। इसके अलावा 1970s और 80s के दौरान सोवियत मिलिट्री और केजीबी में मौजूद CIA के एजेंट्स ने यूएस को सोवियत के मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स की हर छोटी बड़ी जानकारी देने का भी काम किया। CIA के कुछ प्रमुख कोवर्ट ऑपरेशंस में ईरान के प्रीमियर मोहम्मद मुसादिक को गद्दी से हटाना और 1953 में शाह रेजीम को रिस्टोर करना, 1954 में ग्वाटेमाला की डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड लेफ्टिस्ट गवर्नमेंट का तख्ता पलट करना, वियतनाम वॉर के दौरान हो ची मिन्ह ट्रेल को मॉनिटर करने के लिए मियाओ ट्राइब्समैन की सीक्रेट आर्मी को ऑर्गेनाइज करना, 1973 में चिलियन प्रेसिडेंट सल्वाडोर अलेंडे के अगेंस्ट मिलिट्री को कू के लिए फाइनेंस करना, 1980s में अफगानिस्तान की सोवियत बैक्ड गवर्नमेंट के अगेंस्ट मुजाहिदीन गुरिल्लास को फाइनेंशियली और मिलिट्रीली सपोर्ट करना और निकारागुआ की मार्क्सिस्ट सैंडिनिस्टा गवर्नमेंट के अगेंस्ट लड़ रहे कॉन्ट्रास रिबल्स को सपोर्ट करना, ये सब शामिल थे। ये सभी ऑपरेशंस कोल्ड वॉर के पीक पॉइंट पर हुए और इस सब का असर आज भी दुनिया भर के लोगों की जिंदगी पर किसी न किसी रूप में देखने को मिलता है। इन सक्सेसफुल ऑपरेशंस के साथ साथ CIA के नाम इंटेलिजेंस फेलियर के भी कई किस्से दर्ज हैं। उदाहरण के तौर पर 1961 में CIA स्पॉन्सर्ड क्यूबन रेफ्यूजीज का बे ऑफ पिग्स में इन्वेजन सदी का सबसे बड़ा ह्यूमिलेटिंग डिजास्टर साबित हुआ। 1960s के दौरान ही CIA ने क्यूबा के कम्युनिस्ट लीडर फिडेल कैस्ट्रो को उन्हीं की गवर्नमेंट के एजेंट्स के द्वारा कई बार असैसिनेट करने की कोशिश की। इस कोशिश में कई बार उन्होंने फिडेल कैस्ट्रो की सिगार को पॉइजन करने या उस पर एक्सप्लोजिव मटेरियल लगाने तक का काम भी किया, लेकिन इन सब में वो कामयाब नहीं हो पाए। इसी तरह 1999 में यूगोस्लाविया के अगेंस्ट नेटो के बॉम्बिंग कैंपेन में CIA के इंटेलिजेंस फेलियर का रिजल्ट बेलग्रेड में चाइनीज एम्बेसी के डिस्ट्रक्शन के रूप में सामने आया। तो कुल मिलाकर CIA का जन्म प्राइमरीली कोल्ड वॉर को कंटेन करने के लिए हुआ, लेकिन जैसे ही सोवियत रशिया का कोलैप्स हुआ, कोल्ड वॉर खत्म हुआ और इसी के साथ CIA का इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर और मिशन दोनों बदल गए। कोल्ड वॉर के बाद CIA का टारगेट सोवियत रशिया के बजाय टेररिस्ट और इंटरनेशनल क्रिमिनल ऑर्गेनाइजेशंस जैसे नॉन स्टेट एक्टर्स बन गए।
हालांकि कोल्ड वॉर के हॉट वॉर में तब्दील ना होने का एक बड़ा श्रेय सीआईए को दिया जाता है, लेकिन कुछ सोर्सेज बताते हैं कि सीआईए ने अपने कार्यकाल के दौरान कुछ ऐसे कोवर्ट एक्शंस भी किए जो इंटरनेशनल लॉ के अंतर्गत इमोरल और इलीगल करार दिए गए। इसमें ह्यूमन राइट अब्यूजर्स, क्रिमिनल्स और डिक्टेटर्स को सपोर्ट करना या उनकी मदद लेना प्रमुख रूप से शामिल है। 9/11 के टेररिस्ट अटैक के बाद एंटी अलकायदा कैंपेन्स में टॉर्चरस इन्वेस्टिगेशन के ऐसे मैकेनिज्म यूज किए गए जो यूएस के फेडरल लॉज के भी अगेंस्ट थे। ऑब्जर्वर्स बताते हैं कि इस दौरान अलकायदा ऑपरेटिव्स और टेररिस्ट सस्पेक्ट्स को लार्ज स्केल पर कैप्चर और किल किया जाता है। और तो और सीआईए ने यूएस की टेरिटरी के बाहर सीक्रेट डिटेंशन सेंटर्स का नेटवर्क भी स्टैब्लिश किया, जिनको ब्लैक साइट्स के नाम से जाना जाता था। उदाहरण के तौर पर 2002 में साउथ ईस्टर्न क्यूबा में गुआंटानामो बे डिटेंशन कैंप को अलकायदा के मिलिटेंट्स का ट्रायल करने के लिए कंस्ट्रक्ट किया गया, लेकिन 2009 में प्रेसिडेंट ओबामा के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के चलते इन सभी ब्लैक साइट्स को ऑफिशियली क्लोज कर दिया गया। हालांकि 1976 में प्रेसिडेंट गेराल्ड आर फोर्ड ने सीआईए को असैसिनेशंस कैरी आउट करने से बैन कर दिया, लेकिन प्रेसिडेंट जॉर्ज डब्ल्यू बुश के एडमिनिस्ट्रेशन ने इस बैन को वॉर टाइम में इनएप्लीकेबल घोषित कर दिया और इसी का सहारा लेते हुए उन्होंने वॉर ऑन टेरर का ऐलान किया। कई क्रिटिक्स का मानना है कि ये एक्सटेंसिव इन्वेस्टिगेशन यूएस के लिए उल्टा काउंटर प्रोडक्टिव प्रूव हुई। इन मैकेनिज्म ने इस्लामिक कंट्रीज में यूएस के प्रति और भी ज़्यादा हेट्रेड और रिजेंटमेंट प्रोड्यूस किया। कुछ क्रिटिक्स का तो ये भी मानना था कि इस सब के बीच सीआईए के इंक्रीज मिलिटराइजेशन ने वॉरफेयर और इंटेलिजेंस के बीच की लाइन को भी ब्लर कर दिया। तो दोस्तों, कोल्ड वॉर को एक पोटेंशियल थर्ड वर्ल्ड वॉर में तब्दील होने से रोकने के लिए ये सभी अब्यूजेस किस हद तक जस्टिफाई किए जा सकते हैं, ये कहना तो काफ़ी मुश्किल है। लेकिन जो बात तय है वो ये कि कोल्ड वॉर में अमेरिका की विक्ट्री का सबसे बड़ा हकदार कोई था तो वो था सीआईए, और सीआईए के बदौलत मिली अमेरिका की इसी विक्ट्री के बेस पर ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की बुनियाद रखी गई। तो दोस्तों, ये थी कहानी सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी यानी कि सीआईए की। इस पूरी केस स्टडी को लेकर आपका क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो के लिए इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।